सब्सक्राइब करें Jyotish SPS channel को और बेल को दबाइए हमारी video सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। तो आज हम जानेंगे आपकी उंगलियों पर बनने वाले पर्व के बारे में। अगर आप नॉर्मली देखेंगे तो आपको ये तीन नजर आएंगे, एक, दो और तीन। देखिए दोस्तों, ये जो हैं ये होते हैं पर्व, इसके बीच में बनती हैं इस प्रकार से रेखाएं। अब किसी किसी के हाथ में ये जो रेखाएं हैं ज़्यादा हो सकती हैं, जिसकी वजह से पर्व हो जाते हैं डिवाइड, और पर्व तीन से चार हो सकते हैं या फिर पाँच भी बन सकते हैं। तो दोस्तों आपके हाथ में ये रेखाएं कितनी हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और आपको बताएंगे हर उंगली के पीछे का रहस्य क्या है, क्योंकि हर उंगली आपके जीवन पे अलग-अलग प्रभाव डालती है। अगर आप भी जानना चाहते हैं तो आखिर तक बने रहिएगा, मिलेगी प्रॉपर जानकारी जहां पर आपको बताएंगे इनके पीछे का रहस्य क्या है। शुरुआत करेंगे आपके एक लाइक के साथ, आपका ज़्यादा समय नहीं लेते हैं, आइए शुरू करते हैं। शुरुआत शुरुआत करने से पहले जैसे कि आपको हर video में बताते हैं कि अगर आप लड़के हैं तो अपने राइट हैंड में, अगर लड़की हैं तो अपने लेफ्ट हैंड में इस जानकारी को देखिएगा। और इसी के साथ अगर आप चाहते हैं हमसे पर्सनली बात करके अपनी समस्या का समाधान, तो लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में हमारे Instagram और Twitter अकाउंट का, जाकर आप दोनों अकाउंट से फॉलो कीजिए, जो भी पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ध्यान देना है, सबसे पहले उंगली पे हम बात करेंगे इंडेक्स finger से, यहाँ से शुरू करते हैं। अब यहाँ पर आप देखिए कि इस उंगली पे आपको चार पर्व नजर आएंगे, मतलब कि एक, दो, तीन और चार। अब देखिए दोस्तों, ये अगर कंडीशन बन जाती है आपकी finger के ऊपर, अब देखिए नॉर्मली हाथों में इस प्रकार से होगी, बट अगर ये वाली कंडीशन है इसमें आपकी जो शादी है वो love marriage हो सकती है। जी हाँ, अगर आप किसी को पसंद करते हैं, दिल से चाहते हैं, तो आपको अपना लाइफ पार्टनर मिल सकता है। और एक और पॉसिबिलिटी बनती है दोस्तों, देखने को मिलता है कि आप जिस फील्ड में कार्य कर रहे हैं, जॉब या बिजनेस, आपको सेम फील्ड में भी आपका कार्य करने वाली जो वाइफ है या फिर हस्बैंड है मिल सकते हैं, मतलब कि लाइफ पार्टनर जो है सेम फील्ड में मिल सकता है। तो ये बहुत अच्छा संकेत है दोस्तों, हो सकता है कि आगे चलकर आप एक साथ उस कार्य को करते हुए बड़ी सफलता को हासिल करें, तो ये एक पॉजिटिव साइन है। इसके बाद अब हम जानेंगे मिडिल finger के बारे में। अब देखिए दोस्तों, मिडिल finger के बारे में पॉसिबिलिटीज एक से ज़्यादा बन जाती हैं। कैसे? अगर आपकी मिडिल finger के ऊपर इस प्रकार से चार पर्व हैं तो दोस्तों ये जो है देखने को मिलता है कि ऐसे व्यक्ति दानवीर होते हैं, मतलब दान पुण्य का कार्य करते रहते हैं और बहुत अच्छी खासी, मतलब कि अपनी जितना ये कमाते हैं उसमें से ज़रूर कहीं ना कहीं दान देते हैं और इनकी अच्छी खासी जो है किस्मत हमें देखने को मिलती है। क्योंकि आगे चलकर इनके अंदर एक लीडरशिप की क्वालिटी भी होती है, मतलब कि ये किसी मुश्किल में से कैसे निकलना है और कैसे ग्रुप को लीड करना है भली भांति जानते हैं। और हाँ दोस्तों, इनका मन शांत रखने में ये बहुत ज़्यादा माहिर होते हैं और इनके अंदर एक लीडरशिप की क्वालिटी होने की वजह से ये राजनीति में भी आगे कदम बढ़ा सकते हैं। अगर आपको पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट है और ये वाली पॉसिबिलिटी बन रही है तो आप कदम जमा सकते हैं, आप कोशिश कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, इसी के साथ हमें ये भी देखने को मिलता है कि ऐसे व्यक्ति अगर खुद का कोई कार्य करें, मतलब कि बिजनेस में अगर ये इंटरेस्ट रखते हैं तो उसमें बड़ी सफलता को हासिल करते हैं और वो भी कम उम्र में। जी हाँ दोस्तों, कम उम्र में ही, मतलब कि 30 साल की उम्र से पहले ही ये अपनी लाइफ में सुख सुविधाओं को पूरी कर लेते हैं, जो कि बहुत अच्छा संकेत है। अब इसके बाद बात करते हैं दोस्तों अनामिका उंगली के बारे में, जिसे रिंग finger भी कहा जाता है। अब ये जो उंगली है इसके ऊपर अगर इस प्रकार से ये इस प्रकार से जो रेखाएं हैं बन रही हैं और पर्व ज़्यादा हो गए हैं, मतलब कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक, दो, तीन और चार पर्व तो बन ही चुके हैं। और इस वजह से जो है दोस्तों देखने को मिलता है कि ऐसे व्यक्तियों का जो कार्य में सफलता है वो शादी के बाद होती है। अब आपको बताना चाहेंगे दोस्तों कि उससे पहले जो भी आप कार्य कर रहे हैं, मतलब शादी से पहले जो भी आप कार्य कर रहे हैं, जॉब या बिजनेस, आप उसे करते रहेंगे। बट क्या होगा कि आगे चलकर जो भी आपको सफलता मिलेगी, मतलब उसमें जो तरक्की मिलेगी, बिजनेस में बड़ी सफलता मिल जाना, जॉब में प्रमोशन मिल जाना, वो शादी के बाद ही होता है। जी हाँ, शादी के बाद कहीं ना कहीं जाकर आपको मौका मिल पाता है आगे बढ़ के सफलता हासिल करने का। बट आपको बताना चाहेंगे दोस्तों कि ऐसे लोगों की जो शादी है वो जल्दी हो जाती है, लगभग 25 से 27 साल की उम्र के आसपास, मतलब जल्द ही शादी का योग बन सकता है आपके जीवन में। इसके बाद जो छोटी उंगली है, अब छोटी उंगली के दोस्तों हम पर्व नहीं बल्कि उसकी शेप को और साइज को देखते हैं। मतलब कि आप इस हाथ में देख सकते हैं, जैसे यहाँ पर जो है छोटी उंगली वो इस पर्व से नीचे है, मतलब कि जो अनामिका उंगली है उसका जो सबसे ऊपर वाला पर्व है ये उससे नीचे है। पर अगर आप इस हाथ में देखेंगे तो आपको पता चलेगा दोस्तों यहाँ पर जो छोटी उंगली है वो अनामिका उंगली के ऊपर वाले पोर के बिल्कुल ही पास में है और कुछ लोगों के हाथों में जो है छोटी उंगली इससे ऊपर भी होती है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या दिखा रही है छोटी उंगली, आपको बताना चाहेंगे कि अगर ये नीचे होती है तो इनके जीवन में स्ट्रगल ज़्यादा रहता है और इनको मेहनत भी ज़्यादा करनी पड़ती है। सफलता पाने के लिए इनको हद से ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, जिस वजह से इनको अपनी कामयाबी या फिर अपना गोल हासिल करने में 35 से 40 साल की उम्र तक का टाइम लग सकता है।
जी हाँ, पहले ये जो भी कार्य करेंगे उसमें उनको उतार चढ़ाव देखने को ज़्यादा मिलेगा, जो भी कार्य करेंगे उसमें इनको सफलता नहीं मिलेगी, पैसा आएगा पर जल्द ही खर्च हो जाएगा, पैसा टिकेगा नहीं, आर्थिक स्थिति में तंगी देखने को मिल सकती है। और अगर किसी और का कार्य 10 दिन में होता है तो इनका 20 दिन में होता है। कहने का भाव ये है कि इनका कार्य बहुत स्लो होगा या फिर देरी लगने वाली है। तो आपको पेशेंस रखना है, सब्र रखना है, सफलता जरूर मिलेगी, बस आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। अब इसके बाद बात करते हैं इस हाथ की, जहां पर जो छोटी उंगली है वो बिल्कुल ही नज़दीक है। तो आपको बताना चाहेंगे दोस्तों, अगर ये वाली कंडीशन है, अगर आप जॉब पाना चाहते हैं तो आपको जॉब पाने का रास्ता मिल जाता है। अगर आप बिजनेस करना चाहते हैं तो बिजनेस में इन्वेस्ट करने के लिए आपको पैसा जल्दी मिल जाता है। तो कहने का भाव ये है कि कम उम्र में ही शुरुआत हो जाती है आपकी सफलता पाने की। इसके बाद आता है दोस्तों अंगूठा। इसमें तो आपको दो ही पर्व नजर आएंगे, एक तो ये वाला और एक ये वाला। अब यहाँ पर दोस्तों रेखाएं भी दो रहती हैं जो मेन होती हैं, एक तो ये वाली और इस पॉइंट पे बिल्कुल ही नीचे। इसके बीच में जो भी आपको छोटी-छोटी रेखाएं देखने को मिलेंगी और ये जितनी ज़्यादा होंगी, मान के, मान के चलिए आड़ी टेढ़ी हैं तो भी, तो दोस्तों ये जो रेखाएं हैं आपके जीवन में उलझन पैदा कर सकती हैं। मतलब कि क्या कार्य करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, और कई बार तो जो आप कार्य करते हैं उसमें भी मन डाइवर्ट हो जाता है। मतलब कि जितनी आप मेहनत कर रहे हैं ना तो उतना फल मिलता है, ना ही उतनी सफलता मिलती है, तो आप उस कार्य को छोड़ के कोई और कार्य करने लग जाते हैं और कामयाबी पाने में उतना ही ज़्यादा समय लग जाता है। तो ये आपके करियर पे बहुत बड़ा इफेक्ट डालती हैं। तो आपको यही रिकमेंड करेंगे कि आगे से अगर आप जो भी कार्य कर रहे हैं कम से कम उसे 3 साल तक जरूर कीजिएगा। अगर आप ऐसा करते हैं तो वो कार्य परमानेंट भी बन सकता है, हो सकता है कि उसी कार्य में आपको बड़ी कामयाबी मिले। तो दोस्तों ये थी कुछ खास जानकारियां जहां पर आपको बताया उंगलियों पे बनने वाली रेखाओं के बारे में, इनके पीछे का रहस्य क्या है। I hope कि आपके सभी डाउट्स यहां पर क्लियर हो गए होंगे। बट अगर अभी भी मन में कोई डाउट या सवाल रह गया हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आगे आप इस टॉपिक के ऊपर video देखना चाहते हैं तो वो भी आप हमें सजेस्ट कर सकते हैं। पर एक जरूरी बात जो आपको हमेशा याद रखनी है कि palmistry 100% accurate नहीं होती है, मानने वाले मानते हैं, इसके अकॉर्डिंग ही आगे कदम बढ़ाते हैं। बट अगर आपको इन सब में विश्वास नहीं है तो आप अपना विचार हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और ये video पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप हमारे channel पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें नेक्स्ट video के अपडेट के लिए। मैं सुनूंगा एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तुम मुझे इजाजत दीजिएगा। नमस्कार।